आज की क्लास में हम लोग क्या देखेंगे? फेज सीक्वेंस इंडिकेटर क्या होता है। तो देखो, जो हमारा जो थ्री फेज सिस्टम होता है अपना, तो वो क्या होता है, बाय कन्वेंशन हम जो थ्री फेज सिस्टम होता है वो कैसे लिखते हैं, आर वाई बी, ठीक है, ये लिखते हैं ना। थ्री फेज हमारा होता है जो अपना सिस्टम थ्री फेज में कनेक्टेड होता है। मान लो कि जो स्टार कनेक्टेड हमारा, मैंने स्टार कनेक्टेड ले लिया, तो क्या होता है, थ्री फेज से कनेक्टेड कनेक्ट करते हैं हम, ये क्या होता है वाई आर वाई बी, ठीक है, ये हो गया। तो ये इस तरह से हम लोग कनेक्ट करते हैं। बाय कन्वेंशन हम क्या लेते हैं, आर वाई बी, ठीक है। तो आपका फेज इंडिकेटर क्या करता है, मान लो कि कभी कभी क्या हो जाए, ये सीक्वेंस ना उल्टा हमने कनेक्ट कर दिया हो, तो क्या हो जाएगा, तो आपका क्या होगा, जो फेज सीक्वेंस इंडिकेटर है ये क्या होता है, जो phase sequence indicator is a indicator that determines the phase sequence of a three phase supply system, ठीक है। ये क्या करता है, आपके जो थ्री फेज सप्लाई सिस्टम के फेज को क्या करता है, डिटरमाइन करता है, ठीक है। तो देखो बाय कन्वेंशन हमें पता है हम क्या देते हैं, आर वाई बी, ठीक है, आर वाई देते हैं, आर वाई बी देते हैं अपने इंडक्शन मोटर को। तो क्या हो जाएगा, आपका जो direction of rotation of rotor होगा वो क्या होगा, इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अगर हमने आर वाई बी दे रखा है तो क्या हो जाएगा, आपका जो इंडक्शन मोटर का जो रोटर है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा। यहाँ तक समझ में कि हमने अगर जब हमने बाय कन्वेंशन हमने आर वाई बी दे रखा है, जैसे हम कन्वेंशनली क्या मानते हैं कि हमारा जो थ्री फेज सिस्टम है वो आर वाई बी जो सीक्वेंस में कनेक्टेड होना चाहिए, ठीक है। अगर, अगर इस सीक्वेंस में इंडक्शन मोटर कनेक्टेड है तो क्या होगा, जो डायरेक्शन होगा आपके रोट, डायरेक्शन होगा जो रोटेशन, आपके जो रोटर का रोटेशन होगा उसका डायरेक्शन क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा, ठीक है। अगर what will happen, happen to the direction of rotation of rotor if we phase, if phase sequence is reversed. अगर हम फेज सीक्वेंस को रिवर्स कर देते हैं, आर वाई बी ना लेके इसे रिवर्स में ले लेते हैं, तो हमारा जो रोटर का जो डायरेक्शन था वो क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसी को पता करने के देखो तो क्या हो जाएगा, जो आपका जो रो-, रोटर है वो क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होगा, रोटेट करने लगेगा, ठीक है। तो इससे क्या हम मतलब इससे हमने क्या देखा कि जो आपका डायरेक्शन होता है, direction of rotation of rotor depends on the phase sequence. वो किस पे डिपेंड करता है, आपके फेज सीक्वेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। कि हमने आपका फेज सीक्वेंस क्या रखा है, आर वाई बी रखा है या फिर इसे रिवर्स ले लिया गया है, तो ये इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होता है कि जो आपका ये, अ, क्या है, अ, फेज सीक्वेंस जो इंडिकेटर है, there are two types of phase sequence indicator, okay. First one is rotating type and second one is आपका, मैं आप लिख देती हूँ, जस्ट अ सेकेंड, देखो फर्स्ट जो आपका है, फर्स्ट आपका क्या है, रोटेटिंग है, ठीक है। Second one is static type, ठीक है। फर्स्ट क्या आपका rotating type phase sequence indicator and second one is static type phase sequence indicator. तो हमें क्या पढ़ना है, rotating type phase sequence indicator, ठीक है। तो हमें इस बात की ज्यादा खुशी होती है कि हमें चीजें क्या नहीं पढ़नी है, क्या पढ़ने से ज्यादा, ठीक है, कि चलो ये सिलेबस से हमारा हट गया, तो हमें क्या आप सिर्फ पढ़ना है, हमें rotating type phase sequence indicator ही पढ़ना है। तो अब देखो ये जो rotating type phase sequence indicator होता है ये किसके प्रिंस-, मतलब it's, uh, it works on the principle of induction motor, ठीक है। ये इंडक्शन मोटर के प्रिंसिपल पे वर्क करता है आपका रोटेटिंग टाइप, राइट। आपने इंडक्शन मोटर पढ़ रखा होगा मशीन में, तो ये इंडक्शन मोटर के प्रिंसिपल पे काम करता है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होता है कि in this, in this the coil is connected in star connection. Star connection तो आपको पता है, बस कॉइल्स को क्या कर देते हो आप, थ्री फेज सिस्टम है तो तीन कॉइल्स होंगे, तीनों को आप स्टार में कनेक्ट कर देते हो, ठीक है, ठीक है। तो in this coil, coils are connected in star form, right. उसके बाद हम क्या करते हैं कि the supply is given from the three terminals that is mark as R Y B, right. हम क्या करते हैं, सप्लाई देते हैं इस तीन टर्मिनल से, ठीक है। जैसे हम सप्लाई देते हैं, when the supply is given to the coil, when the supply is given, given the coil produces the rotating magnetic field. ये क्या करेगा, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। और रोटेटिंग जो मैग्नेटिक फील्ड होगा, these rotating magnetic fields produce the ED EMF, EMF produce होगा आपके मूवेबल, जो उसमें मूवेबल आपके एल्युमिनियम डिस्क लगे होंगे उसमें क्या होगा, आपका ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, ठीक है। देखो ये हमारा क्या आर वाई बी तीन फेज है और यहाँ पे एल्युमिनियम डिस्क लगे होते हैं, तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, सप्लाई देंगे। सप्लाई के कारण क्या होगा आपका, सप्लाई से क्या होगा, आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा आपकी कॉइल्स में, ठीक है। कॉइल्स में रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होने क्या, क्या होगा, आपका ईएमएफ जनरेट होगा, ईडी ईएमएफ जनरेट होगा, ठीक है। आपके मूवेबल जो एल्युमिनियम डिस्क लगा हुआ है वो क्या होगा आपका, उसमें ईडी ईएमएफ जनरेट होगा, ईएमएफ जनरेट होगा आपके एल्युमिनियम डिस्क में, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। ये आपका जो ये डिस्क, ये डिस्क लगे हुए हैं, ठीक है। तो देखो आपके जैसे ही ईडी, अ, ईडी ईएमएफ प्रोड्यूस होता है तो उसके क्या होगा, ईडी करंट भी प्रोड्यूस होगा आपके एल्युमिनियम डिस्क पे, ठीक है। तो ये जो है, जो ईडी, अ, आपके करंट है वो इंटरेक्ट करेंगे with the rotating magnetic field, ठीक है। तो ये क्या होगा कि जो आपके करंट प्रोड्यूस होंगे वो किससे इंटरेक्ट करेंगे, आपके मैग्नेटिक फील्ड से इंटरेक्ट करेंगे, which causes क्या करेंगे? Which due to which the torque torque आपका क्या होगा? प्रोड्यूस होगा, जो आपकी इस एल्युमिनियम डिस्क को क्या करेगा? मूव करेगा। सबसे पहले क्या करना आपको, ये थ्री फ़ेज़ जो सप्लाई है, यहाँ थ्री फ़ेज़ जो आपका सी यहाँ पे आर वाई बी है, यहाँ से क्या करेंगे? सप्लाई देंगे। सप्लाई देते ही क्या हो जाएगा? आपका तीनों टर्मिनल पे सप्लाई देते ही रोटेटिंग मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस होगा आपके तीनों कॉइल में। कॉइल में मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस होने के कारण क्या होगा? आपका ईडी ईएमएफ जनरेट होगा आपके मूवेबल एल्युमिनियम डिस्क पे, ठीक है? और अगर आपका ईएमएफ जनरेट हो रहा है तो क्या होगा? करंट भी प्रोड्यूस होगा एल्युमिनियम डिस्क पे। जो जो करंट प्रोड्यूस होगा वो किससे इंटरेक्ट करेगा? आपके मैग्नेटिक फ़ील्ड से इंटरेक्ट करेगा। उसके कारण क्या होगा? आपका टॉर्क प्रोड्यूस होगा, फोर्स प्रोड्यूस होगा, जो टॉर्क आपके इस एल्युमिनियम डिस्क को क्या करेगा? मूव करेगा, ठीक है? फोर्स तो चाहिए ना किसी भी चीज को मूव करने के लिए, तो क्या करेगा? इस एल्युमिनियम डिस्क को आपके मूव करेगा, ठीक है? If the disc move in a clockwise direction then sequence is R Y B, then the chosen sequence is R Y B. अगर हमारा जो डिस्क है अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करे, that's mean कि हमने क्या सीक्वेंस लिया है? आर वाई बी, ठीक है? If the direction of rotation is in anti clockwise direction then the sequence is reversed, ठीक है? यहाँ तक समझ में आ गया। तो इसका क्या है, ये क्या इंडिकेट कर देगा? अगर आपका डिस्क, एल्युमिनियम डिस्क अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा, that's mean your chosen sequence is R Y B. जो आपने सीक्वेंस चूज किया है वो क्या था? आर वाई बी था। If the disc rotate in anti clockwise direction then your sequence is reversed, ठीक है? तो यही आपका था फ़ेज़ सीक्वेंस इंडिकेटर। ये हमें बताता है कि हमारा जो फेज सीक्वेंस हमने चूज किया है वो आपका सही है या फिर आपने रिवर्स ले लिया, समझ गए? तो ये था हमारा फेज सीक्वेंस इंडिकेटर, राइट। इसे एक बार फिर से समराइज कर देती हूँ कि आपने क्या करना है, थ्री फेज सप्लाई देना है इन तीनों टर्मिनल्स पे, तो आपके जो तीन कॉइल्स हैं वो क्या होगा, इसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, उसके कारण क्या होगा, आपका ईडी ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, ठीक है, समझ गए। ईएमएफ होगा तो क्या होगा, उसके कारण क्या होगा, ईडी करंट होगा, राइट, ठीक है। ईडी ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, उसके कारण क्या होगा, आपका ईडी करंट प्रोड्यूस होगा। ईडी क्या होता है, आपका सर्कुलर मूवमेंट होता है, जैसे भंवर होता है ना, आपके जो भंवर आता है, जो सर्कुलर मूवमेंट, जो वाटर का जो आपका ईडी क्या होगा, जो सर्कुलर मूवमेंट होता है आपके वाटर का नहीं होता है, कभी कभी भंवर आ जाता है समुद्र वगैरह में, तो क्या होता है सर्कुलर वो मूव करने लगता है, ठीक है। तो वैसे ही क्या होगा, इसमें ईडी करंट प्रोड्यूस होगा, ठीक है। ईडी मतलब आपका सर्कुलेशन ऑफ क्या हो जाएगा, A circular movement of water, ठीक है। जो आपका क्या होता है, जो, अ, वाटर क्या होता है, कभी कभी भंवर देखा होगा समुद्र में बनता है, कभी कभी भंवर ऐसे बन जाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, सर्-, सर्कल में आपका मूव करते रहता है। तो वहीं आपका ईडी ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, जिसके कारण क्या होगा, ईडी करंट प्रोड्यूस होगा, और वो ईडी करंट किसके साथ इंटरेक्ट करेगा, आपके मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरेक्ट करेगा, ठीक है। जब करंट और मैग्नेटिक फील्ड इंटरेक्ट करते हैं तो क्या होता है, टॉर्क प्रोड्यूस होता है, ठीक है। जो टॉर्क प्रोड्यूस होगा तो आपका क्या होगा, the, that torque will responsible for the movement of your aluminium disc, okay. जो आपका टॉर्क प्रोड्यूस होगा that will responsible for the movement of your aluminium disc, that will, uh, that will help, help this aluminium disc to move in a clockwise direction और anti clockwise direction, depends on the your chosen sequence, ठीक है। तो आपके जो सीक्वेंस आपने चूज किया उस पर डिपेंड करेगा कि वो टॉर्क जो फोर्स प्रोड्यूस हुआ है आपके करंट और मैग्नेटिक फील्ड के कारण, वो आपके इस डिस्क को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है। अगर आपका डिस्क क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है, that's means your chosen sequence is R Y B. जो आपने सीक्वेंस चूज किया था, जिस सीक्वेंस में आपने कनेक्ट किया अपने, अपने डिवाइस को, थ्री फेज सिस्टम को, that will be R Y B, ठीक है। अगर आपका एल्युमिनियम डिस्क अगर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मूव करता है, if the direction of rotation is anti clockwise, then sequence is reversed, okay. This is the, this is all about the phase sequence indicator.